Hello and welcome to world affairs, मैं हूं prashant dhawan. नाउ यहाँ पे आप देखोगे ये है एशिया का मैप और ये है हमारा प्यारा भारत और यहाँ पे है myanmar. 5 करोड़ 40 लाख की आबादी का देश। और जैसे आप सब लोग जानते हैं 2 फरवरी 2021 से यहाँ पे हो रहे हैं प्रोटेस्ट। आपको पता होना चाहिए कि कुछ ही महीनों पहले यहाँ पे जो आर्मी है इन्होंने अपनी डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को हटा दिया और खुद पावर कंट्रोल करनी स्टार्ट कर दी। और आज के समय आप myanmar के लोगों का दुख देखो, अपनी सेना के अगेंस्ट प्रदर्शन कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और टोटल बताया जाता है कि अब तक 860 से भी ऊपर लोग मारे जा चुके हैं, myanmar के प्रोटेस्टर्स मारे जा चुके हैं अपनी आर्मी के हाथों। और इनमें से 44 तो यहाँ पर चिल्ड्रन ही थे। और इनकी मौत इस तरीके से होती है, सड़कों पर ये लोग प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं, डेमोक्रेसी की डिमांड कर रहे होते हैं, अचानक से myanmar के सोल्जर्स आते हैं, गोलियां चलाते हैं और एक एग्जाम्पल सेट करते हैं कि इनके खिलाफ जो भी खड़ा होगा उसके साथ ये लोग ऐसा करेंगे। नाउ अब रिसेंटली क्या हुआ कि United nations में कई देश इकट्ठा हुए, इन्होंने डिसाइड किया कि चलिए एक रेजोल्यूशन पास करते हैं, मिलके वोटिंग करते हैं myanmar की आर्मी गवर्नमेंट के अगेंस्ट। यहाँ पे आप देखेंगे वॉशिंगटन पोस्ट का आर्टिकल है कि United nations ने हाल ही में वोटिंग करके एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है जहां पर निंदा करी गई myanmar की military जनता की। अब यहाँ पे आप कहोगे military जनता, ये इसका मतलब क्या होता है? यहाँ पे काफ़ी बार आर्मी नहीं लिखते, ये लिखते हैं military जनता। अब देखो military जनता का मतलब होता है एक ऐसा military ग्रुप जो एक कंट्री को रूल करता है फोर्सफुली पावर छीन कर। अब यहाँ पे आप कहोगे वेट, पाकिस्तान में भी काफ़ी बार तख्ता पलट हो चुका है, तो उनकी आर्मी को भी काफ़ी बार कहा गया है military जनता, तो इसका आंसर है हाँ बिल्कुल। आप अगर पुराने आर्टिकल देखोगे 1960s के, 70s के, तो काफ़ी बार आपको ऐसी हेडलाइन मिलेगी कि military जनता डॉग्स पाकिस्तान। और कई रिसर्च पेपर्स हैं आज भी इन यूनिवर्सिटीज, वहाँ पे ओपनली कहा जाता है कि Pakistani military junta lean towards China and in 1961 changes happened. तो यहाँ पे उम्मीद करता हूँ ये कॉन्सेप्ट आप समझ गए। नाउ अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका आएगा कि अच्छा तो United nations में वोटिंग हुई myanmar के इशू को लेकर, मगर वोटिंग किस बारे में हुई, यहाँ पे मुद्दा क्या था? मुद्दा यहाँ पर यह था कि myanmar पे प्रेशर डालना होगा कि वापस ये लोग डेमोक्रेसी रिस्टोर करें, जो भी यहाँ पर लीडर्स हैं, पॉलिटिशियंस हैं, इनको जेल से छोड़ें और अपने ही लोगों पर गोलियां चलाना बंद करें। ये तो है एक पार्ट यहाँ पर। दूसरा पार्ट यहाँ पे इस रेजोल्यूशन का ये भी है कि myanmar को कोई भी देश वेपन सेल नहीं करेगा। रीज़न क्या है? क्योंकि जो भी हथियार आप इनको बेचोगे ये इस्तेमाल करेगी इनकी आर्मी, और इनकी आर्मी फिर जो ये वेपन्स हैं ये इस्तेमाल करेगी अपने लोगों पर। और क्या ये रेजोल्यूशन संयुक्त राष्ट्र में पास हुआ? तो इसका आंसर है हाँ बिल्कुल। यहाँ पे आप देखोगे ओवरवेलमिंगली कंट्रीज ने यहाँ पर वोट किया कि हाँ बिल्कुल ये रेजोल्यूशन पास होना चाहिए, myanmar पे और दबाव डालो ताकि यहाँ पर डेमोक्रेसी लौट पाए। Now interestingly आप देखोगे कि 36 देशों ने यहाँ पर एब्सटेन कर दिया, मतलब कि उन्होंने यहाँ पर वोट ही नहीं किया, ना फॉर ना अगेंस्ट। और सिर्फ एक कंट्री था जिसने इस रेजोल्यूशन का विरोध किया, इसके अगेंस्ट वोटिंग करी, ये देश है बेलारूस। बेलारूस आप सबको पता होगा यूरोपियाई देश, हाल ही में काफी हद तक न्यूज में है क्योंकि उन्होंने एक प्लेन हाईजैक कर लिया जो ग्रीस से जा रहा था लिथुआनिया में। और अभी के लिए पूरे यूरोपियन यूनियन ने बेलारूस पे लगा दिए हैं सैंक्शंस। और बेलारूस से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि बेलारूस देश की राजधानी क्या है। ये एक ऐसा देश है जो न्यूज़ में रहता नहीं है, तो शायद कई लोगों को इसके बारे में पता नहीं होगा। बिना गूगल किए आंसर करना बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मगर किसी की हेल्प लिए बगैर अपनी मेमोरी का यूज करके यहाँ पे आंसर करो इस क्वेश्चन का। तो खैर ये है यहाँ पे आपके सामने वोटिंग पैटर्न। ऑलमोस्ट पूरी दुनिया ही यहाँ पर myanmar की आर्मी के अगेंस्ट खड़ी हो गई, मगर कई देश यहाँ पर जो myanmar को या तो वेपन्स एक्सपोर्ट करते हैं या फिर वो देश myanmar की आर्मी के साथ रिलेशंस खराब नहीं करना चाहते, इन्होंने यहाँ पर कर दिया एब्सटेन और इस रेजोल्यूशन का समर्थन नहीं किया। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख पाओगे पाकिस्तान, ये उन चुनिंदा गिने चुने रेजोल्यूशंस में आता है जहाँ पे भारत और पाकिस्तान ने दोनों ने एक तरफ वोट किया है। और आप देख पाएंगे यहाँ पे पाकिस्तान ने एब्सटेन किया, India ने भी यहाँ पर एब्सटेन किया है, रशिया ने भी एब्सटेन किया और इवन china ने भी यहाँ पे एब्सटेन कर दिया। अब यहाँ पे आप कहोगे वेट, बांग्लादेश ने भी यहाँ पे एब्सटेन कर दिया, बांग्लादेश क्या बेचता है myanmar को? एक्चुअली इनकी तो थोड़ी बहुत राइवलरी भी चल रही है, रोहिंग्या इशू को लेकर रिलेशंस भी खराब है, तो इन्होंने यहाँ पर myanmar की आर्मी के अगेंस्ट वोट क्यों नहीं किया? यहाँ पे इनको मौका मिला हुआ था। देखो इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि बांग्लादेश, इजिप्ट और ईरान ने अलग लाइन पकड़ी। इन्होंने यहाँ पर यह कहा कि ठीक है, आप यहाँ पे बात कर रहे हो कि myanmar को कोई वेपन नहीं बेचेगा, मगर जो ये रेजोल्यूशन है ये इतना स्ट्रिक्ट नहीं है। यहाँ पर ये बात नहीं लिखी कि जो स्पेयर पार्ट्स हैं और जो इक्विपमेंट है उसका भी जो एक्सपोर्ट है myanmar को ये ब्लॉक होगा, क्योंकि ये सब देश यहाँ पर ये कह रहे हैं कि अचानक से आज के समय myanmar के लोग मर रहे हैं, तो आप कह रहे हो कि myanmar की आर्मी का जो एम्यूनेशन है, जो इनका वेपन है, ये रोको। मगर जब इनकी आर्मी रोहिंग्या मुसलमानों पर अत्याचार कर रही थी तब आप लोगों ने कुछ कहा नहीं। तो नीड यहाँ पर यह है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट बाइंडिंग रेजोल्यूशन यहाँ पे पास करने होंगे un में myanmar के खिलाफ, ताकि इनकी जो आर्मी है जो ना सिर्फ अपने लोगों पर इवन रोहिंग्यास को मारती है, इस आर्मी को हम कमजोर कर पाएं, क्योंकि ये है root cause of all the problem. तो डिफरेंट कंट्रीज हैं, डिफरेंट इनका रीजन था यहाँ पर वोट करने का। अब यहाँ पे आप ये भी पूछोगे वेट, तो जो ये वोट है ये un के security council में तो नहीं हुआ, तो इसका आंसर है हाँ, ये हुआ जनरल असेंबली में। तो ये वोटिंग जो यहाँ पर करी है, क्या ये बाइंडिंग है, क्या यहाँ पर इन्होंने एक रूल बना दिया है? तो इसका आंसर है नहीं। इसलिए कहते हैं कि United nations बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। यहाँ पे वोटिंग हुई और यहाँ पे हेडलाइन बन रही है, मगर यहाँ पे कोई भी रेजोल्यूशन लीगली बाइंडिंग है नहीं। आज के आज अगर India चाहे तो वेपन सेल कर सकता है myanmar को, कोई भी इशू नहीं आएगा। और India का देखो एक बहुत बड़ा रीज़न यहाँ पर यही है एब्सटेन करने का कि India एक्चुअली एक बहुत बड़ा वेपन्स एक्सपोर्टर है टू myanmar, पहले भी बेच चुके हैं, इन द फ्यूचर भी हम उम्मीद करते हैं कि myanmar हमसे और ज़्यादा वेपन्स खरीदेगा। ना ऑब्वियस सी बात है, ये बात हम un में खड़े होकर तो बोलेंगे नहीं, ना India बोलेगा ना china बोलेगा। भारत और चीन दोनों वेपन्स एक्सपोर्ट करते हैं टू myanmar. तो इंटरेस्टिंग बात देखिए यहाँ पर यह है कि India और china दोनों ने यहाँ पर यह कहा कि देखिए हम इस रेजोल्यूशन को सपोर्ट नहीं करते, हम आसियान के इनिशिएटिव को सपोर्ट करते हैं, इनके 5 पॉइंट कंसेंसस को यहाँ पे हम सपोर्ट करते हैं। 5 पॉइंट कंसेंसस ये कहता है कि धीरे धीरे डेमोक्रेसी यहाँ पर रिस्टोर करो, वायलेंस कम करो, ऐसी यहाँ पे बातें लिखी हैं, कुछ ऐसा नहीं है कोई रेडिकल प्लान है। India ने यहाँ पर यह कहा कि हम जो आसियान कंट्रीज का इनिशिएटिव है इसको सपोर्ट करेंगे। वेर एज इंटरेस्टिंग बात देखिए, इस रेजोल्यूशन में myanmar की आर्मी के अगेंस्ट आसियान कंट्रीज ने ही वोट किया है। यहाँ पे आप देखोगे इंडोनेशिया ने इस रेजोल्यूशन के पक्ष में वोट किया, फिलीपींस ने भी पक्ष में वोट किया है, उसके अलावा वियतनाम ने भी। तो खैर देखिए, घूम फिर के हमें यह बात एक्सेप्ट करनी होगी कि myanmar से इनकी आर्मी हटने वाली है नहीं। इन्होंने प्रॉपर तरीके से पावर बस पकड़ ली है। आम लोगों के पास इतनी पावर नहीं होती कि military को हटा दे, उनके पास वेपन्स हैं, ट्रेंड सोल्जर्स हैं। तो कड़वा सत्य यहाँ पर यही है कि myanmar के लोग अभी के लिए जितना भी बलिदान दे दें, डेमोक्रेसी लगता नहीं है कि आने वाले कुछ सालों में वापस आने वाली है। India ये बात एक्सेप्ट कर चुका है as a cold hard truth. Now अब हमारे पास ऑप्शन ये है, हम क्या करें इस इशू को लेकर? क्या myanmar के साथ रिलेशंस खराब कर दें, myanmar को धकेल दे china की तरफ? लॉन्ग टर्म में ये होगा ब्लंडर। तो इसलिए यहाँ पे India आप कह सकते हैं बहुत ही एक बैलेंस्ड अप्रोच अपना रहा है रिगार्डिंग myanmar, क्योंकि हमको भूलना नहीं चाहिए कि India की बिलियंस की इन्वेस्टमेंट भी है myanmar में। जो कलादान मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट है ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि myanmar की आर्मी जो इस देश पर राज करेगी आने वाले कई सालों तक, ये भारत से नाराज़ हो जाए। और भारत का जो ये स्टांस है ये काफ़ी मुश्किल है, क्योंकि एक तरफ से यूएस बहुत प्रेशर डाल रहा है India पर, बाकी कंट्रीज़ पर भी कि myanmar के खिलाफ एक्शन लो। India तो एक प्रॉपर बॉर्डर शेयर करता है विद myanmar, तो यूएस काफ़ी बार कह चुका है कि अगर आप सपोर्ट करते हैं इंडो पैसिफिक रीजन को तो डेमोक्रेसी को आपको सपोर्ट करना होगा, क्योंकि इंडो पैसिफिक का जो बेसिक सिद्धांत है वो यही है कि free and open Indo Pacific region, और हम यहाँ पे डेमोक्रेटिक वैल्यूज़ को सपोर्ट करेंगे। इवन क्वाड कंट्रीज कहती है कि हम डेमोक्रेसी को प्रमोट करेंगे। तो भारत के लिए काफ़ी मुश्किल है यहाँ पर कि हम लोग ये बात इग्नोर कर दें कि myanmar में आज के समय डेमोक्रेसी का जो गला है ये घुटा जा रहा है और ये कर रही है इनकी खुद की आर्मी। और फाइनली यहाँ पे आप क्वेश्चन पूछोगे, अच्छा ये जो रेजोल्यूशन पास हुआ है इसको देखकर myanmar ने क्या कहा, क्या बोलेंगे, टूथलेस रेजोल्यूशन है, कोई इसमें पावर नहीं है। इन्होंने यहाँ पर कहा कि रिजेक्टेड। और यहाँ पे मैं आपसे पूछना चाहूँगा आपका ओपिनियन, ये बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट चॉइस है इस वक्त, myanmar में आर्मी को सपोर्ट करे या ना करे, या फिर इवन सपोर्ट भी बहुत बड़ा वर्ड है, इनके साथ कोऑपरेट करे, इनके साथ ट्रेड भी करना चाहिए या नहीं, ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है in front of the Indian foreign policy. मैं यहाँ पे जानना चाहूँगा आपका ओपिनियन कि क्या भारत की नीति इस वक्त myanmar को लेकर ठीक है या फिर ओपनली हमको यहाँ पे सपोर्ट करना चाहिए डेमोक्रेटिक मूवमेंट को इन myanmar. लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। और आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे SSC, bank, UPSC, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं the course of your choice. अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर UPSC एग्जामिनेशन तो सिंपली यहाँ पर क्लिक करो UPSC CSE पर गेट सब्सक्रिप्शन और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं प्लस या फिर आइकॉनिक कोर्स। दोनों कोर्सेज में पूरा सिलेबस कवर होगा। आइकॉनिक कोर्स में देखो आपको मिलता है एक पर्सनल कोच, स्टडी प्लानर, ताकि पूरे साल विद प्रॉपर डेडिकेशन आप कोर्स को फॉलो करें। अब यहाँ पे लिखा है कि 12 महीने का जो यहाँ पे कोर्स है आपको पड़ेगा छः हज़ार दो सौ आठ रुपये का। तो ये प्राइस कभी भी पे मत कर देना, यूज़ करो यहाँ पे कोड PD10 और सारे जो प्राइसेस है यहाँ पे ये गिर जाएंगे, आप देख सकते हैं the prices will fall. So use the promo code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.